हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आपको भी सातवें आठवें महीने में यूरिन की प्रॉब्लम हो रही है। अगर हो रही है तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। देखिए फ्रेंड्स, होता क्या है कि सातवें आठवें महीने में महिलाओं को काफ़ी यूरिन की प्रॉब्लम होने लगती हैं और महिलाएं इससे काफ़ी घबरा जाती हैं कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है। इसके अलावा आपको यूरिन और वाटर लीकेज में फ़र्क करना आना चाहिए। ये क्यों आना चाहिए? क्योंकि सातवें आठवें महीने में डिलीवरी का सिम्टम्स भी नज़र धीरे धीरे आने लगता है। तो आपको सातवें आठवें महीने में यूरिन और वाटर लीकेज में फ़र्क करना आ जाएगा तो ये आपको समझ में आ जाएगा कि जब कब वाटर लीकेज हो रहा है, कब यूरिन हो रहा है। कभी-कभी महिलाएं वाटर लीकेज होता है और उसको समझ नहीं पाती हैं, जिससे कि उनके गर्भ में पानी की कमी हो जाती है और उनको प्रीमेच्योर डिलीवरी का और ऑपरेशन का नौबत भी आ जाता है, सिजेरियन का। इसीलिए आपको इन बातों को ख्याल करना बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, ज़रूर सपोर्ट करिए, क्योंकि आपके सपोर्ट की मुझे काफ़ी ज़रूरत है। क्योंकि पाँच हज़ार करना है ना सब्सक्राइबर, आप मेरे साथ जुड़िए। चलिए वीडियो में आगे चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, होता क्या है कि सातवें आठवें नौवें महीने में, मैं ख़ास बात आपको बता दूं कि आठवें और नौवें महीने में यूरिन की फ्रीक्वेंसी काफ़ी बढ़ जाती है। ये बढ़ती क्यों है? क्योंकि जब आपका शिशु यूट्रस बड़ा होता है, जब आपका शिशु बड़ा होने लगता है तो आपके अंदर की जो चीज़ें होती हैं वो दबने लगती हैं और किडनी जो है ना बार-बार प्योरीफाई करने लगता है। आपके जो पानी वगैरह पीती हैं, खाना वगैरह खाती हैं, तो वो अपना काम कर, करता रहता है। और जब वो यूरिन ब्लेंडर छोटा हो जाता है और उससे आपके, आपका जो शिशु है इस समय हेड डाउन पोजीशन में भी आना शुरू कर देता है, जिससे कि उससे यूरिन ब्लेंडर पे दबाव भी बनने लगता है, जिससे कि आपको बार-बार यूरिन आने की समस्या होने लगती है। आपको यूरिन करते समय भी कुछ बातों का ख्याल करना है, जैसे कि आपने यूरिन किया, अभी आप गई यूरिन पास करने, तो कितनी महिलाओं की आदत होती है कि यूरिन पास करके बस वही हाथ पैर और अपना वेजाइना को साफ़ नहीं करती हैं, बस वैसे ही चली आती है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस समय आपको इन्फेक्शन ना हो इसके लिए आपको यूरिन करते समय कुछ बातों का ख्याल रखना है। सबसे पहले यूरिन जब आप पास कर ले रही हैं तो उस वेजाइना को आपको साफ़ पानी से, साफ़ वाटर से साफ़ करना है। इसके बाद आपको उसे अपना जो भी अंडरगारमेंट्स पहननी है उसको क्लीन रखना है। ये नहीं कि गीला गीला रहे, नहीं, क्लीन बिल्कुल रखना है। इससे क्या होता है, इससे आपकी हाइजीन मेंटेन रहती है और आपको इन्फेक्शन नहीं होता है। नहीं तो फ्रेंड्स, अगर आपको रिपीटेड इन्फेक्शन हो गया, वेजाइनल इन्फेक्शन हो गया, तो आपको काफ़ी समस्या आ सकती है और इन्फेक्शन की वजह से आपको प्री मेच्योर डिलीवरी भी करानी पड़ सकती है। तो इन्फेक्शन ना हो इसके लिए आप बार-बार जब भी आप यूरिन पास करें अपना साफ़ पानी, साफ़ वाटर रखे रहें, उससे अपना वेजाइना क्लीन कर लें। जब आप नहाने जा रही हैं, बाथ लेने जा रही हैं, बाथरूम में, तो उस समय कोई भी सोप या लोशन या फिर शैम्पू वगैरह अपने वेजाइना के पास न लगाएं। इससे भी इन्फेक्शन होने का खतरा रहता है, क्योंकि साबुन वगैरह में काफ़ी केमिकल होते हैं। इस समय आपकी स्थिति काफ़ी क्रिटिकल होती है, काफ़ी सेंसिटिव होती होती है, तो आपको वो चीज़ नहीं यूज करना है। अगर आप इन्फेक्शन से बचना चाहती हैं तो आप हो सकता है तो अजवाइन का पानी ले लें, नीम की पत्ती का पानी ले लें। ये जो घरेलू उपाय होते हैं इन चीज़ों को करेंगी तो इनसे आपको इन्फेक्शन नहीं होगा।
अगर आपको बार बार यूरिन आ रहा है, उसमें खुजली हो रही है, उसमें जलन।
इन्फेक्शन का लक्षण भी मैं आपको बता दूं, हो रही है, यूरिन का कलर जो है काफ़ी गाढ़ा हो गया है, या फिर आपके वेजाइना के आसपास लाल लाल दाने और चकत्ते पड़ गए हैं, तो ये इन्फेक्शन का लक्षण होता है। अगर ऐसा है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। अगर आपको कोई सिम्टम्स नहीं है, केवल यूरिन गाढ़ा आ रहा है, तो इसके लिए आप एक काम करिए, पहले वाटर पानी का इंटेक करिए, लिक्विड का इंटेक करिए, उसके बाद देखिए कि आपका यूरिन सडनली चेंज हो जाएगा। अगर नहीं चेंज होता है कुछ भी करने से, तो इस सिचुएशन में भी आपको अपने डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि यूरिन गाढ़ा आना ये भी एक खतरे का सिम्टम्स होता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, महिलाएं क्या करती हैं कि बार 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 यूरिन आने लगती है और इस समय वो थोड़ा आलसी हो जाती है सातवें आठवें और नौवें महीने में, जिससे कि वो क्या करती हैं कि यूरिन को थोड़ी देर के लिए बोलती हैं अरे चलो अभी यूरिन महसूस हो रहा है, थोड़ी देर आधे घंटे बाद जाएंगे, एक घंटे बाद जाएंगे, यानी कि उसे दबा के रखती हैं। तो आपको यूरिन को दबा के नहीं रखना है, इससे इससे भी आपको खतरा हो सकता है। तो जो ही आपको महसूस हो कि नहीं मुझे यूरिन पास करने का ऐसे सिम्टम्स महसूस हो रहे हैं, तो आपको तुरंत जाके यूरिन पास कर लेना चाहिए, उसे रोक के नहीं रखना चाहिए। यूरिन हो गया या फिर पोटी हो गया या फिर गैस हो गया, ये ऐसी चीज़ होती हैं जो कि इन सारे चीज़ को आपको रोक के नहीं रखना चाहिए। जो ही आपको महसूस होता है तुरंत इन चीज़ों को आपको पास कर लेना चाहिए, नहीं तो आपको समस्या होने लगेगी। इसके बाद फ्रेंड्स, अगर आपके सातवें आठवें नौवें महीने यूरिन की यूरिन की फ्रीक्वेंसी तो होती ही है, इसमें अगर वाटर लीकेज आपको हो रहा है, ऐसे लग रहा है कि मैं तो अभी यूरिन पास करके आई हूँ और ऐसा लग रहा है कि नहीं मेरे वेजाइना से कुछ निकल रहा है, तो ये आपको वाटर लीकेज होता है। धीरे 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 कितनी महिलाओं को पानी निकलना शुरू हो जाता है। अगर आपको ऐसा महसूस हो तुरंत आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। सातवें आठवें नौवें महीने, सातवें आठवें महीने में काफ़ी, क्योंकि सातवें आठवें महीने में अगर आपको ऐसा महसूस हो रहा है तो ये आपको प्री मेच्योर डिलीवरी की ओर इशारा करता है, क्योंकि पहले ही आपका पानी सारा निकल जाएगा तो आपका शिशु सूखा पड़ जाएगा और सूखा पड़ने की वजह से आपके शिशु के साथ कुछ भी हो सकता है। तो इन चीज़ों को ख्याल करना है आपको। यूरिन का कलर येलोइश होता है, उसमें हल्की सी स्मेल होती है और पानी का कलर, वाटर का जो वेजाइना के थ्रू निकलता है, उसमें कोई भी कलर नहीं होता है, वो गंधहीन होती है, बिल्कुल उसमें महक नहीं होता है, वो वाट, वाटर होता है, यानी कि पानी की तरह होता है। इसी में अगर कभी भी आपको ऐसा महसूस हो कि ग्रीन निकल रहा है, के थ्रू पानी ग्रीन निकल रहा है, तो आपको ये समझना चाहिए कि आपका शिशु आपके गर्भ में पोटी कर दिया है।
आपके वेजाइना।
अगर ऐसी सिचुएशन आ गई है तो आपको एक सेकेंड का भी देर नहीं करना चाहिए, तुरंत जाके सीजर करा के आपको डिलीवरी करा लेना चाहिए, नहीं तो आपके शिशु के जान की खतरा हो सकता है। क्योंकि अगर पोटी कर दिया है आपके गर्भ में आपका शिशु, वही पानी आपका शिशु निगल लेगा और जब पानी वही निकल ले निगल लेगा, पी लेगा, तो काफ़ी खतरनाक ये पानी होता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो पानी वाटर लीकेज होती है नाइन मंथ में आपको काफ़ी देखने को मिलेगी, सेवन एट मंथ में भी देखने को मिलेगी, लेकिन ये बूंद बूंद करके निकलती है। लेकिन नाइन मंथ में अगर आपको पानी थोड़ा सा ज़्यादा निकले तो भी आपको हॉस्पिटल जाना है। तो फ्रेंड्स, ये सारे सिम्टम्स आपको यूरिन के होते हैं। ये इसमें फ़र्क यूरिन में और वाटर में फ़र्क मैंने बता दिया, आपको समझना चाहिए, समझ में आया होगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, आप अपना ख्याल रखिए। Thank you for watching. कोई भी क्वारी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, आपके सवालों का ज़रूर देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching, bye bye, take care, धन्यवाद।